Good morning students. So this is the first video for class 7 in geography. और आज का हमारा जो चैप्टर है वो है Our Environment, जिसमें कि हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि एनवायरनमेंट आखिर होता क्या है, उसके कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं, उन फैक्टर्स का हमारे लाइफ में क्या यूजेज और इम्पैक्ट्स रहता है। तो जो सबसे पहला सवाल आता है कि एनवायरनमेंट क्या है, यहाँ मैंने पहले से लिख रखा है, आप चाहे तो वीडियो पॉज करके अपने नोटबुक में उतार ले, या फिर आप अभी देख रहे हैं तो अभी केवल समझने का कोशिश करें। सो एनवायरनमेंट जो होता है हमारे आसपास का हर वो चीज़ जो आप देखते हो, या तो नेचुरल हो वो चीज़ या तो मैनमेड हो, अपने वातावरण का हर वो चीज़, अपने सराउंडिंग का, ये वर्ड ज़्यादा सूटेबल है इसके लिए, अपना सराउंडिंग में हर वो चीज़ जो आप देख रहे हो वो आता है एनवायरनमेंट में ही। जो कि हम इसमें अगर और सिंपल वर्ड्स में अगर कहना चाहें तो it is a combination of natural and man made phenomenon, ठीक है। और एनवायरनमेंट को हमने दो ब्रॉड कैटेगरीज में बांटा है, पहला है नेचुरल एनवायरनमेंट और दूसरा हो गया ह्यूमन एनवायरनमेंट, ठीक है। तो नेचुरल एनवायरनमेंट को फर्दर हमने डिवाइड किया है दो ग्रुप्स में, बायोटिक एनवायरनमेंट या फिर आप इसे बोल सकते हो बायोलॉजिकल एनवायरनमेंट, और दूसरा हो गया अबायोटिक या फिर फिजिकल एनवायरनमेंट। तो बायोटिक एनवायरनमेंट में हमारा आता है बायोस्फीयर और फिजिकल एनवायरनमेंट में हमारा आ जाता है लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर। ये तीन फैक्टर्स हमारे आते हैं बायो अबायोटिक में, और ये बायोस्फीयर आता है हमारा बायोटिक एनवायरनमेंट में। और जो सेकंड पार्ट है हमारा वो है ह्यूमन एनवायरनमेंट, जिसको हमने फर्दर दो पार्ट्स में बांटा है। पहला हो गया पॉजिटिव और दूसरा हो गया नेगेटिव एनवायरनमेंट, ठीक है। तो ये जो हमारे पास चार फैक्टर्स हैं नेचुरल एनवायरनमेंट के, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और बायोस्फीयर, अगर इन चारों फैक्टर्स को हम कलेक्टिवली देखें तो इसे हम लोग बोलते हैं नेचुरल एनवायरनमेंट, ठीक है। The biological and the physical environment collectively are known as natural environment. तो हमारा जो पहला फैक्टर्स है अबायोटिक एनवायरनमेंट का वो है लिथोस्फीयर, ठीक है। तो लिथोस्फीयर के बारे में और कुछ जानेंगे हम। तो लिथोस्फीयर बेसिकली हम बोलते हैं, आप सिंपल इससे समझ सकते हो कि लिथ का मतलब होता है पत्थर, पत्थर या फिर कोई सॉलिड सरफेस, और स्फीयर का मतलब होता है एक बड़ा रीजन जिसके अंदर कुछ समा सके, जिसके अंदर कोई मटेरियल या फिर कोई भी चीज़ उसके अंदर इमर्ज हो सके, ठीक है। तो अगर डेफिनेशन के थ्रू आप जाओगे तो lithosphere is the outermost solid surface of the earth on which we live, यानी कि अर्थ का वो सॉलिड सरफेस जिस पे हम लोग रह रहे हैं, जिस पे हम लोग चल रहे हैं, जिस पे रोड है, जिस पे बिल्डिंग है, जिस पे आप पेड़ देख रहे हो, हर वो सॉलिड सरफेस को हम लोग बोल सकते हैं कि वो आ रहा है लिथोस्फीयर में। और लिथोस्फीयर को हम ने सेवरल प्लेट्स में आप बोल सकते हो उसको, जो कि हमारा कॉन्टिनेंट्स आप जानते हो सेवन कॉन्टिनेंट्स डिवाइडेड है, वो सब भी हमारे क्रस्ट्स के एक टुकड़े से डिवाइड होके बना है, जिसे हम लोग बोलते हैं टेक्टोनिक प्लेट्स। टेक्टोनिक प्लेट्स के डाइवर्जन से ही हमारा कॉन्टिनेंट्स बना है। और ये जो अर्थ का ऊपर सबसे आउटर मोस्ट सेल है, जिसको हम लोग सिंपल लैंग्वेज में कह सकते हैं crust. Okay, so now the crust is divided into two forms. It is basically found in two forms, the continental crust and the oceanic crust. So the question arises here that what is the basic difference between them, ठीक है। तो जो मेन डिफरेंस है दोनों कॉन्टिनेंटल क्रस्ट और ओशियनिक क्रस्ट के बीच में, वो कुछ पॉइंट्स में है, ठीक है। तो पहला पॉइंट्स आप देखोगे कि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है वो हमारे लैंड मास के नीचे पाया जाता है, यानी सॉलिड सरफेस के नीचे पाया जाता है, ज़मीन के नीचे। और जो ये ओशियनिक क्रस्ट है, ये that lies below the ocean, यानी कि समुद्री सतह जिसे हम हिंदी में बोल सकते हैं, जो कि हमारा समुद्री सतह होता है वो बना होता है ओशियनिक क्रस्ट का। और जो दूसरा डिफरेंस है दोनों के बीच वो होता है कि जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है उसका थिकनेस होता है around forty to hundred kilometres, around forty to hundred kilometres. कहीं कहीं ये फोर्टी भी आपको मिल सकता है, फोर्टी फिफ्टी, और कहीं कहीं आप देखोगे कि इसका थिकनेस जो है हंड्रेड किलोमीटर्स तक भी जा सकता है। पर जो ओशियनिक क्रस्ट है ऑन the other hand, उसका थिकनेस आप मैक्सिमम पाओगे सिक्स किलोमीटर तक, जो कि होता है मैक्सिमम थिकनेस ओशियनिक क्रस्ट का। और लिथोस्फीयर के बाद जो हमारा दूसरा कंपोनेंट आता है जो कि हो गया एटमॉस्फेयर, ठीक है। तो एटमॉस्फेयर आप वर्ड से, जो वर्ड है सिंपल जो वर्ड है एटम, जो कि डिराइव्ड है ग्रीक वर्ड से, जिसका मतलब होता है एयर वेपर। और स्फेयर का मतलब आप लोग जानते ही हो, एक रीजन, ब्रॉड रीजन।
तो it is the blanket of air that surrounds the planet. यह हवा एक, हवा का एक ब्लैंकेट की तरह है जो अर्थ के चारों तरफ फैला हुआ है। और ये सिर्फ हवा नहीं है, इसमें मिक्सचर ऑफ गैसेस होते हैं, जैसे कि ऑक्सीजन गैस, नाइट्रोजन गैस होते हैं, वाटर वेपर्स होते हैं और कई तरह के डस्ट पार्टिकल्स भी होते हैं। ठीक है, तो अब बात आता है कि सर एटमॉस्फेयर प्लैनेट के लिए, अर्थ के लिए ज़रूरी क्यों है। तो इसके कई यूजेस हैं जो कि आप जानना ज़रूरी होगा आपको लोग, आप लोग के लिए। सो जो फर्स्ट हमारा यूज़ है एटमॉस्फेयर का, जो कि प्रोवाइड करता है हमें ऑक्सीजन, जो कि हम सांस लेते हैं। इसका फर्स्ट और मोस्ट बेसिक और मोस्ट यूज़फुल जो हमारा फीचर है एटमॉस्फेयर का, वो ये, यही है कि ये हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, जिसके वजह से हम सांस लेते हैं और जिसके वजह से हम और हर एक प्राणी धरती पर ज़िंदा है, सांस ले रहा है, यानी कि ज़िंदा है। तो जो सेकंड इसका यूजेज आता है वो आता है कि it acts as a protective blanket, protective blanket that protect us from harmful radiations and the scorching heat of the sun. So sun से आप जानते हो कि सन का जो फुल हीट है वो हमारे धरती तक नहीं पहुंच पाता है। Around ninety two ninety eight पर, अराउंड I think ninety eight percent जो सन का हीट होता है वो एटमॉस्फेयर के बाहर ही ट्रैप हो जाता है ओजोन लेयर में, और सिर्फ सूरज का कुछ हिस्सा धूप ही हमारे धरती के ग्राउंड को टच कर पाता है। इसलिए जो स्कॉचिंग हीट है उससे भी हमें ये एटमॉस्फेयर प्रोटेक्ट करता है। और कई ऐसे हार्मफुल रेडिएशंस भी होते हैं जो ह्यूमन स्किन्स के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं। स्किन बर्न होता है, जैसे कि उस हार्मफुल रेडिएशन से टैन हो सकता है, स्किन डिजीजेस भी हो सकते हैं। तो इट जो ये जो एटमॉस्फेयर एक ब्लैंकेट है वो हमें इस सारे रेडिएशन से भी प्रोटेक्ट करता है। जो थर्ड यूज़ है वो ये है कि it keeps the temperature of the earth balanced by trapping the heat that radiates from the earth, जिसे हम टेरेस्ट्रियल रेडिएशन के नाम से जानते हैं। जो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन धरती पर आने के बाद जो हीट, धरती का हीट जो रेडिएशंस के फॉर्म में धरती से बाहर जाता है, उसे ये रेडी, उसे ये ट्रैप करके रखता है, जिससे कि अर्थ का टेम्परेचर बना रहे। So moving on, this was the three main uses of the atmosphere. Now moving on, the third component, hydrosphere. So hydro plus sphere. Hydro means, in general terms, hydro means water.
Okay, so the presence of water on the planet in any of its form. In example you can take oceans, seas, rivers etcetera, any of its form. आप पानी को धरती पर किसी भी प्रकार में देखो, वो आपका आएगा हाइड्रोस्फीयर में। It is very simple. आप पानी को कहीं भी देखो, धरती पर, नदी में, समुद्र में, किसी तालाब में, वो आएगा आपका हाइड्रोस्फीयर में। और जो हमारा चौथा जो हमारा चौथा कंपोनेंट है बायोस्फीयर, ठीक है। सो बायो, ये जो टर्म है बायो, इसका मतलब होता है लाइफ। बायोस्फीयर एक ऐसा जगह जहाँ लाइफ एग्जिस्ट कर सके, ठीक है। तो लाइफ एग्जिस्ट करने के लिए हमें लिथोस्फीयर की भी ज़रूरत पड़ेगी, हमें हाइड्रोस्फीयर की भी ज़रूरत पड़ेगी और एटमॉस्फेयर की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो एक ऐसा नैरो जोन जहाँ ये तीनों प्रेजेंट हो, एक ऐसा zone where lithosphere, hydrosphere, atmosphere meet and interact is called biosphere. एक ऐसा जगह, एक ऐसा जोन जहाँ ये तीनों प्रेजेंट हो और जहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट करता हो। इट, जैसा कि लिखा हुआ है, it provide nutrients and resources to all living organism. और ये पांचवा हमारा हो गया, ये पांचवा एक्चुअली कंपोनेंट नहीं है, ये हो गया हमारा इकोसिस्टम, ठीक है। तो इकोसिस्टम एक ऐसे जगह को बोलते हैं फिजिकल एनवायरनमेंट, और जहाँ पर फिजिकल एनवायरनमेंट वहाँ के ऑर्गेनिजम्स यानी कि एनिमल्स से, एनिमल्स बोल सकते हो या फिर और भी नेचुरल रिसोर्सेज से एक दूसरे पर इंटरैक्ट कर सके और एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट रह सके। So the complex system of interaction between the organism and their physical environment is in any particular area is known as the ecosystem. जैसे कि आप इसे एक सिंपल एग्जांपल से समझो, जैसे कि आप एक देखोगे एक तालाब, तो उस तालाब में आप मछली भी देखोगे, आप बहुत तरह के फंगस भी देखोगे, आप मेढक भी देखोगे, आप फूल भी देखोगे, आप नदी के किनारे आप कई तरह के पेड़ पौधे भी देखोगे। तो वो सारे जो प्रजाति के पेड़ है या फिर जानवर है या फिर वाटर भी है जो है, वो एक दूसरे पे कहीं ना कहीं ना कहीं इंटरडिपेंडेंट होते ही हैं। और उस जो एक फॉर्मेशन बनता है, एक सराउंडिंग बनता है, उसे हम बोलते हैं इकोसिस्टम, जहाँ लाइफ एक दूसरे पर इंटरैक्ट करके एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट होके आगे बढ़ सके।
इसके पहले, इसके बाद जो हमारा आता है वो है ह्यूमन Environment, ठीक है। तो हर वो चीज़ जो आप देख रहे हो आज के दिन में जो कि इंसानों द्वारा बनाई गई है वो आता है human environment. That all the things created by humans are included in human environment. आप एग्जांपल में देख सकते हो, रोड्स आ जाएगी, रेलवेज आ जाएगी, बिल्डिंग्स आ जाएगी। और ह्यूमन का ये जो इंटरेक्शन है फिजिकल Environment के साथ, इसका पॉजिटिव फैक्टर्स भी, इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट भी कुछ है और Environment पर, और कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी है। अगर आप पॉजिटिव इम्पैक्ट्स के पर ध्यान दो तो आप देख सकते हो कि आज इंसान अपने रहने के लिए बड़ी-बड़ी इमारतें खड़ी कर रहा है, अपने व्यवस्था के लिए कार्स बना लिए है, अपने आ-, काम को आसान बनाने के लिए कई तरह के मशीन्स बना लिए है। लेकिन इसी इंटरेक्शन का आप अगर नेगेटिव इम्पैक्ट देखो तो उसी बिल्डिंग को बनाने के लिए उन्होंने कितने जंगल खाली कर दिए, डिफॉरेस्टेशन जो कि एक मेन कॉज है आज के दिन में ग्लोबल वार्मिंग का, आप सब जानते ही होंगे। और जो एक नेगेटिव इम्पैक्ट्स है, जैसे कि रोड बनाने के लिए कई तरह के जो गैसेस निकलते हैं उनके प्रोडक्ट से, बाई प्रोडक्ट के जो गैसेस निकलते हैं वो Environment के लिए काफ़ी नुकसानदेह है। और ऐसे आप गिनोगे तो बहुत सारी चीज़ें निकल जाएंगी जो कि नेगेटिव वेज में भी आप देख सकते हो और पॉजिटिव वे में देख सकते हो। So moving on, the next is environmental pollutions. तो आप जानते ही हो कि पॉल्यूशन का जो सबसे पहला और सबसे मेन, सबसे बड़ा कारण जो है वो इंसान खुद है। The disturbance made by human beings by exploiting natural resources are the first and the most important factor towards environmental pollution. आज के दिन में देश में हमारे अकेले हमारे देश में कई ऐसी फैक्ट्रीज़ हैं जो कि कई ऐसे गैसेस उनके फैक्ट्रीज से निकलती है जो कि नदी में जाती है, जो कि हवा में घुलती है, जो कि बहुत ऐसे गैसेज है जो कि पॉइजनस भी है, जिससे एक तरह से जो वो वाटर में जा रहा है तो वाटर पॉल्यूशन हो रहा है, हवा में वो फैल रहा है तो उसके वजह से एयर पॉल्यूशन हो रहा है, वो अगर मिट्टी में छोड़ दे तो सॉइल पॉल्यूशन होता है, जिससे रूट जो पेड़ के होते हैं वो कमज़ोर होते हैं, उसके वजह से कई पेड़ गिर रहे हैं, जंगल साफ हो रहे हैं। So these are some of the factors around the, uh, environmental pollutions. I hope you understand the video, and, uh, so that was it for the chapter. I hope you learned something and enjoyed the video. और आप लोगों के लिए मैंने कुछ होमवर्क, कुछ असेसमेंट दिया है जो कि आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो। So this was Abhijeet Prakash, thank you.